नमस्कार बच्चों, आज हम फिर से एक नए एमसीक्यू के साथ आए हैं। ये चैप्टर संगतकार के ऊपर बेस्ड है, kshitij बुक का है, चैप्टर 9 है और इसके एमसीक्यू अगर आप इसमें से आप करेंगे तो मोस्टली इन्हीं में से एमसीक्यू आएंगे। पहला एमसीक्यू है, संगतकार नामक कविता के कवि कौन है? मंगलेश डबराल, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जवाब है मंगलेश डबराल। अगले सवाल पर चलते हैं। मुख्य गायक के बुझते स्वर को कौन उठाता है? सहयोगी गायक, संगतकार, कवि या इनमें से कोई नहीं। इसका जवाब है संगतकार। अगले सवाल पे चलते हैं। मुख्य गायक को धीरज बंधाने का काम प्राय कौन करता है? श्रोता, उसकी माँ, संगतकार या इनमें से कोई नहीं। इसका भी जवाब संगतकार है। अगले सवाल पे चलते हैं। मुख्य गायक से अधिक ऊंचे स्वर में गाना किसके लक्ष्य के विरुद्ध है? कवि के, संगतकार के, मनुष्य के या नेताओं के? तो इसका जवाब है संगतकार के। संगतकार कभी भी मुख्य गायक से अधिक ऊंचे स्वर में गाना नहीं गाएगा। अगले सवाल पर चलते हैं। नौसखिया शब्द का अर्थ क्या है? का क्या अर्थ है? नो साथी, नया शब्द, नया सीखने वाला या इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता ही होगा नौसखिया उसको कहते हैं। नौसखिया हम उसको कहते हैं जो नया सीखने वाला होता है। अगले सवाल पे चलते हैं। कवि संगतकार द्वारा अपने स्वर को मुख्य गायक के स्वर से कम रखने को क्या मानता है? मनुष्यता, चालाकी, समझदारी या ईमानदारी? तो बच्चों ये एक इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू है, नॉर्मली हर एग्जाम में आता है, इसको आप याद रखना। कवि संगतकार द्वारा अपने स्वर को मुख्य गायक से स्वर से कम रखने को मनुष्यता मांगता है। अगले सवाल पर चलते हैं। संगतकार मुख्य गायक का साथ क्यों देता है? उससे सीखने के लिए, उससे आगे बढ़ने के लिए, उसकी गायन शक्ति बढ़ाने के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो उसका जवाब है उसकी गायन शक्ति को बढ़ाने के लिए। अगले सवाल पे चलते हैं। मुख्य गायक की कैसी आवाज को बल देकर संगतकार सहयोग देते हैं? कर्कश, मधुर, इनमें से कोई नहीं या टूटती बिखरती। तो इसका जवाब, ये भी एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, इसका जवाब है टूटती बिखरती। जब भी जो मुख्य गायक होता है उसकी आवाज़ टूट रही होती है या बिखर रही होती है तो संगतकार सहयोग दे देते हैं और उसको कवर करते हैं। अगले सवाल पर चलते हैं।
किसके आवाज में हिचक सुनाई देती है? अभिनेता के, संगतकार के, मुख्य गायक के या इनमें से कोई नहीं? तो जाहिर है मुख्य गायक की आवाज में तो हिचक नहीं सुनाई देगी और अभिनेता का कोई गाने का मतलब नहीं है। इसका जवाब है संगतकार। अगले सवाल पे चलते हैं। संगतकार का क्या अर्थ होता है? संगीत, सहयोगी, संस्कार या इनमें से कोई नहीं? इसका जवाब है सहयोगी। अगले सवाल पे चलते हैं। संगतकार किन क्षेत्रों में पाए जा सकते हैं? संगीत के क्षेत्र में, नाटक के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में या इन सभी में? तो संगतकार जो होते हैं वो हर क्षेत्र में पाए जाते हैं, हर जगह सहयोगी की जरूरत होती है, इसलिए। अगले सवाल पे चलते हैं। संगतकार नामक कविता में किसका महत्व का उल्लेख किया गया है? संगीत का, मुख्य गायक का, संगतकार का या इनमें से कोई नहीं? तो हम जानते हैं संगतकार नामक कविता में संगतकार की जो महत्वता होती है, जो उनकी इंपॉर्टेंस होती है मुख्य गायक के साथ, उसका उल्लेख किया गया है। अगले सवाल पे चलते हैं। मुख्य गायक की गरजदार आवाज में अपनी गूंज मिलाने का काम किसका है? कवि का, संगतकार का, शिष्य का या गायक का छोटा भाई? इसका भी जवाब संगतकार है। अगले सवाल पे चलते हैं। संगतकार मुख्य गायक की अपेक्षा अपनी आवाज को नीचे रखता है, क्यों? क्योंकि उसकी आवाज कमजोर होती है, या वो मुख्य गायक के सम्मान में ऐसा करता है, या ये दोनों बातें हैं या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, संगतकार जो होता है वो हमेशा मुख्य गायक की अपेक्षा अपनी आवाज़ को नीचे इसलिए रखता है क्योंकि वो मुख्य गायक को हेल्प कर रहा है, वो मुख्य गायक को शैडो, वो मतलब उनसे ज़्यादा अच्छा गा के ओवर शैडो नहीं करना चाहता और सम्मान देता है, इसलिए इसका जवाब है मुख्य गायक के सम्मान में। अगले सवाल पे चलते हैं। संगतकार के लक्ष्य के विरुद्ध क्या है? मुख्य गायक के स्थान पर गाना, मुख्य गायक से अधिक ऊंचे स्वर में गाना, मुख्य गायक के साथ गाना या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जवाब है मुख्य गायक से अधिक ऊंचे स्वर में गाना। अगले सवाल पे चलते हैं। किसके गायन को सफल और प्रभावी बनाने के में उसके संगतकार की भूमिका महत्वपूर्ण होती है? मुख्य गायक के, छात्र के, श्रोता के या इनमें से कोई नहीं? तो हम जानते हैं जो मुख्य गायक का सहयोगी होता है संगतकार, वो उसकी आवाज़ को प्रभावी बनाने में हेल्प करता है और उसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। तो इसका जवाब है मुख्य गायक के। अगले सवाल पर चलते हैं। मंगलेश जबराल का जन्म कब हुआ था? 1850, 1900, 1948 या इनमें से कोई नहीं? ये आपको याद रखना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है। मंगलेश जबराल जी का जन्म 1948 में हुआ था।
अगला सवाल, मंगलेश डबराल का जन्म कहाँ हुआ था? लखनऊ, नई दिल्ली, टिहरी गढ़वाल या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जवाब है टिहरी गढ़वाल। ये भी याद रखना पड़ेगा। अगले सवाल पर चलते हैं। ऊंचे स्वर में गाए गए सरगम को क्या कहते हैं? ताल सरगम, ताल सप्तक, तार सप्तक या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ये भी एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है। इसका जवाब है तार सप्तक। अगले सवाल पर चलते हैं। सरगम शब्द का क्या अर्थ होता है? संगीत के साथ स्वर, दुख, वाद्य यंत्र या इनमें से कोई नहीं? इसका जवाब है संगीत के साथ स्वर। अगले सवाल पर चलते हैं। मुख्य गायक की आवाज कैसी है? थकी हुई, कड़क तथा गरजदार, कोमल या मीठी? हालांकि मुख्य गायक की आवाज़ कोमल भी होती है, मीठी भी होती है, थकी भी कभी नहीं होती, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट मुख्य गायक की जो आवाज़ होती है वो कड़क और गरजदार होती है। अगले सवाल पे चलते हैं। जटिल शब्द का अर्थ क्या है? क्या है? जटा, कठिन, कठोर या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों, जटिल जो होता है उसका मतलब होता है मुश्किल, कठिन। तो इसका सही जवाब है कठिन। अगले सवाल पे चलते हैं। तार सप्तक में गाने के कारण कवि को कैसा अनुभव होता है? उत्साह से भर जाता है, गाने की इच्छा समाप्त हो जाती है, बहुत खुशी होती है या थक जाता है? इसका जवाब बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये एमसीक्यू बार बार आता है क्योंकि थोड़ा कंफ्यूजिंग है। इसका जवाब है गाने की इच्छा समाप्त हो जाती है। अगले सवाल पे चलते हैं। मुख्य गायक के बुझते स्वर को कौन उठाता है? सहयोगी गायक, संगतकार, कवि या इनमें से कोई नहीं? वैसे तो इसका जवाब संगतकार है, लेकिन सहयोगी गायक को ही संगतकार कहते हैं, इसलिए आप कंफ्यूज मत होना और ऐसा एमसीक्यू आए तो संगतकार को ही सिलेक्ट करना। अगले सवाल पे चलते हैं। मुख्य गायक के पीछे पीछे उसके स्वर को कौन दोहराता है? संगतकार, बच्चा, गरीब या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों, इसका जवाब संगतकार है और ये लास्ट एमसीक्यू है। अगर आपको ये एमसीक्यू पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और मैं ऐसे एमसीक्यू डालता रहूँगा। कोई भी सजेशन या कम आपको चैप्टर्स जिसके चाहिए हो कमेंट कीजिए, मैं अपलोड कर दूंगा। Thank you.